Hey guys, welcome back to my YouTube channel Renuka's recipe. आज हम बनाएंगे मुंबई की famous street food ragda patties. Ragda patties हर किसी को पसंद आती है। इसे मैंने घर में बहुत सिंपल और सरल तरीके से बनाया है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेगा, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करेगा। तो चलते हैं आज की हमारी वीडियो की ओर। सबसे पहले रगड़ा बना के रेडी करेंगे। तो रगड़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी मटर या फिर आप वटाना बोल सकते हैं, इसे मैंने रात भर अच्छी तरह से भिगो के रख दिया था। अब इसे हम उबालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें हम सारे मटर को डाल देंगे यहाँ पे। तो एक चौथाई कप हम इसमें पानी डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चुटकी या फिर एक छोटी चम्मच हम सोडा डाल देंगे। सोडा डालने से क्या होगा कि जो हमारा मटर है वो अच्छी तरह से बॉयल हो जाएगा और कम समय लगेगा इसे पकने में। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, ये डाल देंगे, इससे अच्छा सा कलर आ जाएगा हमारे मटर को। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे या फिर एक छोटी चम्मच नमक डाल दें और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर करीबन 20 मिनट तक। कुकर का ढक्कन लगा लें और इसमें 4 से 5 सीटी आने तक उबाल लें। patties बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बॉल ले लिया है। अब इसमें मैंने 3 उबले हुए आलू ले लिए हैं। इसे हम अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे हाथ से भी अच्छी तरह से मैश कर सकते हैं, पर इस बात का ध्यान रखें कि इसमें एक भी बड़े चंक्स नहीं होने चाहिए। अच्छी तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। अगर आप सीज़न वाइज आपको पहाड़ी आलू मिलते हैं तो इस patties में आप पहाड़ी आलू का यूज़ करें। मेरे पास नहीं थे तो मैंने यहाँ पे नॉर्मली जो आलू मिलते हैं उसका यहाँ पे यूज़ किया है। पर नॉर्मली आलू क्या होते हैं, ज़्यादा उनमें मॉइस्चर हो जाता है और नमक डालने के बाद और ज़्यादा मॉइस्चर रिलीज़ करते हैं, तो यहाँ पे पहाड़ी पहाड़ी आलू का यूज़ करें अगर आपके पास हो तो। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से इसे अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेंगे सारे आलू को। तो यहाँ पे मैंने 3 बॉयल्ड आलू ले लिए थे। अब हम बाकी के मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधी छोटी चम्मच नमक डाल दूँगी और हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो नमक डालने से जो हमारा मिश्रण है वो और ज़्यादा गीला हो जाता है। तो इसमें सिंपली लोग मैदा, अरारोट या फिर कॉर्न स्टार्च का यूज़ करते हैं। वो डालने से क्या होता है कि बाइंडिंग तो आ जाती है पर टेस्ट बहुत ही बेकार आता है। तो यहाँ पे मैंने सिंपली 3 white bread का यूज़ किया है जिसके मैंने कॉर्नर्स हटा दिए हैं। अब हम क्रम्बल करके इसमें ब्रेड डाल देंगे। ब्रेड डालने से क्या होगा कि जो भी मॉइस्चर होगा वो ब्रेड अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेगा और अच्छी तरह से बाइंड हो जाएगा। और ब्रेड डालने से जो हमारी टिक्की है, patties है, वो और ज़्यादा खस्ता बनेंगे और उसमें अच्छा सा कलर आएगा। तो सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने सिर्फ 2 ब्रेड का यूज़ किया है। यहाँ पे हमारा एक ब्रेड बच गया है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम साइड में रख देंगे और मिश्रण को अच्छी तरह से सेट होने के लिए रख देंगे 15 मिनट के लिए। 20 मिनट बाद हमारा रगड़ा अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है, 2 बड़े चम्मच। अब इसमें हम डालेंगे 1 छोटी चम्मच सरसों के दाने, 1 छोटी चम्मच हम जीरा डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चटकने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक छोट बारीक कटा हुआ प्याज।
और अच्छी तरह से इसे सौटे कर लेंगे, भून लेंगे तेल में। दो से तीन मिनट अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। तो पहले से ही यहाँ पे बीस मिनट हमने मटर को उबाल के रखा था, तो इसमें हम ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे, सिर्फ पाँच मिनट हम इसमें यहाँ पे पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए मटर डाल दिए और अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, मुझे ग्रेवी थोड़ी सी पतली चाहिए थी। अच्छी तरह से यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है। आप अपने हिसाब के अनुसार ग्रेवी को कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर पतली रख सकते हैं या फिर गाढ़ी रख सकते हैं। मुंबई में जब हम खाते हैं ना रगड़ा तो इसमें तड़का नहीं लगाया जाता, पर हम सिंपली घर में बना रहे हैं तो इसमें मैंने तड़का लगाया है। आप अपने हिसाब के अनुसार इसमें तड़का लगा सकते हैं या फिर नहीं लगा सकते। अब यहाँ पे हम इसे पाँच मिनट अच्छी तरह से पका लेंगे और गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक के रख देंगे साइड में। तो यहाँ पे हमारा रगड़ा बन के रेडी हो चुका है। तो नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और हमारा मिश्रण अच्छी तरह से परफेक्ट हो चुका है और हाथों से अच्छी तरह से इसे मैश कर लेंगे थोड़ा सा पाँच मिनट। तो थोड़ा सा मिश्रण हाथों में लेते हुए इसकी टिक्की बनाना स्टार्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम जो टिक्की बना रहे हैं इसे बोलते हैं patties, और जो हमने रगड़ा बनाया है तो ये रगड़ा होता है। ये दो प्रकार की दो रेसिपी होती है जिसे मिलाकर Ragda Patties बोलते हैं। तो मिश्रण हाथ में लेते हुए मैंने इसे अच्छी तरह से टिक्की बना ली है। आप अपने हिसाब के अनुसार थोड़ी सी बड़ी या छोटी बना सकते हैं। तो एक एक करके हम सारे टिक्की को बना के रेडी कर लेंगे इसी प्रकार से। तो यहाँ पे मैंने लगभग इसी तरह से सारे टिक्की बना के रेडी कर लिया है। अब इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे मैंने गैस पे मैंने एक नॉन स्टिक पैन रख दिया है। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा तेल। तेल को हम ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमें टिक्की को शैलो फ्राई करना है, तो तेल का यहाँ पे यूज़ कम करेंगे। तो एक एक करके हम सारे टिक्की को डाल देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले दो टिक्की को शैलो फ्राई कर लूँगी। तो जब तक कि नीचे की ओर से अच्छी तरह से गोल्डन चिती नहीं आ जाती तब तक हम इसे नीचे की ओर से तल लेंगे। तो तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि ये अच्छी तरह से शैलो फ्राई हो चुकी है। नीचे की ओर से हम इसे पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर की लेयर अच्छे से क्रिस्पी और कलर भी बहुत ही अच्छा आ चुका है। तो नीचे की ओर से भी हम इसी तरह से क्रिस्पी आने तक तल लेंगे और इसमें अच्छा सा कलर आने तक वेट करेंगे। तो नीचे की ओर से आप देख लें एक बार, तो आप देखेंगे कि नीचे की ओर से भी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो इसी तलने में हमें करीबन तीन से चार मिनट लग गए हैं। और ब्रेड डालने से क्या हो गया कि जो हमारी टिक्की है, patties है, और ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। तो यहाँ पे हमारी patties बन के रेडी हो चुकी हैं। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें टिश्यू पेपर में या फिर किचन टॉवल पेपर में भी इसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे patties बन के रेडी हो चुकी हैं। अब नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे हम चाट बना के रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सर्विंग प्लेट ले ली है, इसमें हम डाल देंगे रगड़ा। तो यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच हम रगड़ा डाल देंगे। आप अपने हिसाब के अनुसार क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच रगड़ा डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे patties जो हमने बना के रेडी किए थी, ये डाल देंगे। जैसे मार्केट में मिलती है ना चाट, उसी तरह से हम यहाँ पे बनाएंगे घर में। अब इसमें हम डाल देंगे ऊपर से हरी चटनी।
या अपने हिसाब के अनुसार चटनी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच चटनी डाल दी है, हरी चटनी। अब इसमें हम डालेंगे इमली की चटनी। यहाँ पे मैंने इमली की चटनी डाल दी है। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर, जिसको मैंने अच्छी तरह से फाइन चॉप कर लिया है, आप देख सकते हैं। ये डाल देंगे। अगर आपको टमाटर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसमें मैंने डाल दिया बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से प्याज डाल दिया है चारों ओर से। अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर ले चाट मसाला। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और अब डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के लिए। अब इसमें हम डालेंगे ऊपर से सेव, जो मार्केट में मिलते हैं ना, उसका यूज़ करिए। यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने इसे अच्छी तरह से गार्निश कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो यहाँ पे हमारी बन के रेडी हो चुकी है एकदम परफेक्ट Ragda Patties. तो यहाँ पे हमारी चटपटी Ragda Patties बन के रेडी हो चुकी है, जिसे बनाना बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल और कम समय में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में हमने बनाया है। उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.